Class, welcome to my channel Education Hub. मेरे इस चैनल पर एक बार आप फिर से आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त गौरव, और जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम इस चैनल पर उत्तराखंड लेक्चरर तथा एलटी के लिए तैयारी कर रहे हैं। लेकिन कुछ बच्चों ने रिक्वेस्ट की कि सर उत्तराखंड के लिए भी जो है वो वीडियो बनाइए uttrakhand gk की, तो इसलिए मैं आज uttrakhand gk से रिलेटेड आपके बीच में वीडियो लेके आया हूँ। मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि जो लेक्चरर का एग्ज़ाम होने वाला है उसके अंदर जो स्क्रीनिंग एग्ज़ाम होगा उसमें uttrakhand gk भी आएगी, ठीक है ना। तो आप लोगों को वो चीज़ भी पढ़नी बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा जो उत्तराखंड के बाकी सभी एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें uttrakhand gk का काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है, ये सब आप लोग जानते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं आपके बीच में uttrakhand gk से रिलेटेड पहली वीडियो लेके आया हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी तो मैं आगे भी वीडियो बनाता रहूँगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की जो uttrakhand gk है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो है उत्तराखंड के भूगोल को देखते हैं और धीरे-धीरे बाकी चीज़ों को हम फिर देखते रहेंगे आगे आने वाले टाइम में, ठीक है ना। तो बात करते हैं उत्तराखंड का भूगोल। तो उत्तराखंड का जो भूगोल है यानी कि geography, ये इसका जो डिवाइडेशन है वो किस प्रकार से किया गया है। तो उत्तराखंड में बेसिकली तीन प्रकार के क्षेत्र हैं। पहले प्रकार का जो क्षेत्र है यहाँ पर आप देख सकते हैं हिमालयी क्षेत्र, दूसरा जो है वो बीच का जो है वो संक्रमण वाला क्षेत्र यानी ट्रांजिशन एरिया, और नीचे सबसे नीचे है आपका उत्तर का मैदान, ठीक है ना, तो नॉर्दर्न प्लेन जिसको हम कहते हैं। तो अब इनके जो हम डिवाइडेशन जब हम करते हैं तो हिमालय को हम फर्दर तीन भागों में बांटते हैं, बृहत हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। ये आप सब जानते हैं, ग्रेट हिमालय, ठीक है ना, और शिवालिक हिमालय सबसे निचला हिमालय। उसके बाद जो संक्रमण क्षेत्र है उसको फर्दर हम दो भागों में बांटते हैं, भाबर और तराई। और जो उत्तर का मैदान है वो अगेन दो क्षेत्रों में बटे हैं, वो है खादर और बांगर, ठीक है। तो इस प्रकार से ये है। और जो शिवालिक और लघु हिमालय है इनके बीच में जो कुछ घाटी वाला जो एरिया है उसको क्या कहते हैं, पश्चिम में दून और पूर्व में द्वार कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग जानते हैं, ठीक। चलो नक्शा देख लेते हैं एक बार, हम मैप, मैप के अंदर देख लेते हैं कि कहाँ पर कौन सा स्टेट है। तो ये एक मैप है जो मैंने बनाया है, तो इसमें आप ये मैप आपके दिमाग में होना ज़रूरी है जब भी हम उत्तराखंड को जी को जीके को पढ़ते हैं, क्योंकि इस मैप के थ्रू जो है कई क्वेश्चंस जो हैं सॉल्व हो जाते हैं ऐसे ही, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे ये जो हिमालयी स्टेट हैं सबसे हमारे जो ज़िले हैं सबसे ऊपरी जो कि ग्रेट हिमालय का पार्ट है वो कौन कौन से, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, ठीक है ना, रुद्रप्रयाग हो गया, बागेश्वर हो गया, तो इनमें ये ग्रेट हिमालय का पार्ट है। खैर हम इनको अलग से हम डिस्कस करने ही वाले हैं, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं हम क्या क्या चीज़ें आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो हिमालय है, उधम सिंह नगर को छोड़कर हिमालय के, हिमालय को छोड़कर उत्तराखंड के शेष सभी जिलों में हिमालय का विस्तार है तथा उत्तराखंड में हिमालय के अंतर्गत निम्नलिखित आधार पर विभाजन किया गया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि बृहत हिमालय, ठीक है, ग्रेट हिमालय। तो ग्रेट हिमालय उत्तराखंड में जो इसका जो विस्तार है ग्रेट हिमालय का, वो रुद्रप्रयाग, चमोली, बागेश्वर और पिथौरागढ़ जिलों में। तो जो मैंने अभी बताया कि जो सबसे ऊपर के जो जिले हैं वहाँ पर हमारे ये ग्रेट हिमालय, महान हिमालय या बृहत हिमालय का विस्तार है। और इसी यही हिमालय क्या है, सबसे ऊंचा क्षेत्र है। हिमालय का सबसे ऊंचा क्षेत्र कौन सा है, ग्रेट हिमालय का। तो हिम, जो हिम, क्या कह रहे हैं, हिमालय ही निर्माण की जो प्रक्रिया है उसमें सबसे पहले इसी का निर्माण हुआ था और इसकी ऊंचाई जो औसतन है वो पैंतालीस सौ से लेकर छः हज़ार मीटर तक है, ठीक है ना। ये एवरेज हाइट है और यहाँ पर इससे भी ऊंची जो है चोटियाँ महान हिमालय के अंदर पाई जाती हैं, ठीक है ना। सबसे जो ऊंची चोटी है कौन सी, हमारी नंदा देवी वेस्ट, तो ये भी इसी हिमालय के अंदर हमारी पाई जाती है, ठीक है ना। उसके बाद जो है और जो चोटियाँ हैं हमारी माणा हो गई, नंदा देवी ईस्ट हो गई, ये सब के सब जो है वो इसी के अंदर पाई जाती हैं। इस क्षेत्र में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, जो फॉसिल्स हैं वो नहीं पाए जाते हैं भाई, क्योंकि ये जो है वो सबसे पुराना हिमालय है और क्योंकि ये दूसरी प्रकार की जो रॉक्स हैं उनसे बना हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर जीवाश्म या फॉसिल्स नहीं पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त संपूर्ण हिमालय क्षेत्र में इस सबसे जो कम वर्षा है वो इसी में होती है। तो याद रखना ये भी चीज़, जो सबसे कम वर्षा है वो उच्च हिमालय या ग्रेट हिमालय के अंदर होती है। ऊंचाई अधिक होने के कारण इसकी चोटियाँ वर्ष भर बर्फ से जमी रहती हैं और जिस कारण से यहाँ पर जनसंख्या नगण्य है। तो ये आप जानते हैं कि उच्च हिमालय क्षेत्रों में जनसंख्या ना के बराबर है, ठीक है ना। उसके बाद जब हम बात करते हैं यहाँ पर जनजातीय क्षेत्र कौन से रहते हैं, तो इस क्षेत्र में जो भोटिया जनजाति हैं उन उनका निवास माना जाता है, क्योंकि ये ये लोग जो है वो प्रवास करते रहते हैं। यहाँ पर जैसे ज़्यादा ठंड होती है तो ये थोड़ा नीचे के क्षेत्रों में आ जाते हैं, मैदानी क्षेत्रों में, और जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती हैं तो वैसे ही ये वापस अपने ऊपर के इलाकों में चले जाते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको पता है। उसके बाद वनस्पति की दृष्टि से अगर हम देखें तो बारह हज़ार फुट जहाँ से हिम हिम शुरू होती है उससे ऊपर वनस्पति नितांत अभाव है, क्योंकि यहाँ पर साल के लगभग सारे ही महीने बर्फ़ पड़ी हुई रहती तो वनस्पति ऐसी जगह पर ना के बराबर ही होती है। उसके बाद अगर हम हिम हिम रेखा से नीचे आएँ जहाँ पर जो है वो विंड स्नोफॉल होता है, उससे एक उसकी एक जो लाइन होती है उस वो है दस बारह हज़ार फुट से ऊपर। अगर हम बारह हज़ार फुट से थोड़ा नीचे आते हैं दस हज़ार फीट फुट के आसपास या फीट के आसपास, तो इस पर जो है वो हमें अल्पाइन झाड़ियाँ और कुछ घास के मैदान जो है वो दिखते हैं, ठीक है ना। और इन घास के मैदानों को हम क्या कहते हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय जो है घास के मैदान या वनस्पति कहते हैं। यहाँ पर कौन कौन सी वनस्पति पाई जाती है, स्प्रूस हो गया, सिल्वर फर, ब्लू पाइन, इस प्रकार के जो वृक्ष हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। और उत्तराखंड की जो सबसे ऊंची जो चोटियाँ हैं, सबसे हाईएस्ट जो पीक्स हैं, जिनकी संख्या सबसे ज़्यादा चमोली में है, वो भी इसी में पाई जाती है। तो ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है ना।
उसके बाद जब ग्रेट हिमालय से हम थोड़ा नीचे आते हैं तो हम बात करते हैं घाटी क्षेत्र की, जो वैली वाला क्षेत्र है। तो बृहत और लघु हिमालय के बीच में जो है रमणीक घाटियाँ पाई जाती हैं, यानी वैलीज पाई जाती हैं, जिसमें सबसे प्रसिद्ध हमारी कौन सी है, चमोली के जिले के अंदर जो हमारी फूलों की घाटी है, वैली ऑफ फ्लावर, ठीक है ना। इसके अंदर इन, इसके अतिरिक्त इन घाटी इन क्षेत्रों में छोटे मोटे बुग्याल भी पाए जाते हैं। तो जो घास के मैदान होते हैं उनको हम गढ़वाल के अंदर बुग्याल बोलते हैं, आप ये सब जानते हैं। फिर हम सेकंड नंबर पर आते हैं लघु हिमालय। बृहत हिमालय के दक्षिण में स्थित मध्य हिमालय का विस्तार उत्तराखंड में सबसे अधिक है। तो सबसे अधिक जो विस्तार है वो लघु हिमालय का है उत्तराखंड में। और उधम सिंह नगर को अगर हम छोड़ दें, सबसे मैदानी जो जिला है हमारा, इस तो बाकी जिलों में लगभग सभी जगह जो है लघु हिमालय का विस्तार है। औसत जो ऊंचाई है वो लगभग 4500 मीटर है, ठीक है ना, यानी कि 4500 मीटर के आसपास जो एवरेज हाइट है यहाँ पर चोटियों की वो है, और 70 से 100 किलोमीटर की चौड़ाई है, ठीक है। तो इस हिमालय की बात करें तो यहाँ पर भी जो है वो फॉसिल्स नहीं पाए जाते हैं, और यह ग्रेनाइट तथा नीस जैसी जो चट्टानें होती हैं उनसे बना हुआ है। साथ के साथ क्वार्ट्ज और स्लेट की जो चट्टानें हैं उस, उससे उन, उनसे भी यह निर्मित हो रखा है, ठीक है ना। तो ये भी इन्होंने बता दिया है। उसके बाद हम बात करते हैं लघु हिमालय में धौर धौलाधार, पीर पंजाल हो गया, नाग हो गया आदि श्रेणियों में विभाजित है। यानी कि जो लघु हिमालय वो फर्दर हम geography में भी आपने ये चीज़ पढ़ी होगी कि हम लघु हिमालय को और जो है वो तीन प्रकार की श्रेणियों में बांटते हैं, धौलाधार, पीर पंजाल और नाग, ठीक है ना। इस प्रकार की श्रेणियों में हम डिवाइड करते हैं। तो लघु हिमालय के अगर दक्षिणी ढलानों पर उत्तराखंड में हम विशेषकर बात करें कि कौन कौन से पर्यटन स्थल पाए जाते हैं, तो हमारे पर्यटन स्थल हैं रानीखेत, नैनीताल, मसूरी, अल्मोड़ा, ये सब जो है हमारे लघु हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर पाए जाते हैं। उसके अलावा जो एवरेज टेम्परेचर 18 से 20 डिग्री होता है, और इसी कारण से पर्यटकों की आकर्षक का केंद्र ये लगातार बना रहता है, क्योंकि गर्मियों में भी यहाँ पर ज़्यादा तापमान नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद मध्य हिमालय के भारी, भारी में भारी मात्रा में छोटे बड़े मुलायम घास के मैदान पाए जाते हैं। इन्हें गढ़वाल में बुग्याल और कुमाऊं में क्या जाता प्यार के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। तो ये जो घास के मैदान है इन्हें गढ़वाल में क्या कहा जाता है कि ये बुग्याल है, और कुमाऊं में इनको पयार के नाम से जाना जाता है। और मध्य हिमालय में शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति पाई जाती है। तो शीतोष्ण तो सी ये जो वनस्पति है इसके बारे में आपने geography में पढ़ा ही होगा, शीत कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, अरे यार क्या हो गया, शीत कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय, ये सब जो वनस्पति के बारे में आपने geography के अंदर पढ़ा हुआ होगा। तो ये वही चीज़ वो कह रहे हैं, ठीक है ना। तो हम कहाँ थे, ठीक है, जिसमें प्रमुख रूप से कौन से वृक्ष हैं? आपके बुरांस, देवदार, बांज, ये सब जो चीड़ हो गया, ये हमारे शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पतियाँ जो यहाँ पर पाई जाती हैं वो हैं, ठीक है। हिमालय का यह क्षेत्र हर समय बर्फ से ढका हुआ नहीं रहता है, इस कारण से इस क्षेत्र में कृषि की भूमि की उपलब्धता, यानी यहाँ पे थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर वगैरह होता है तथा जो मोटा अनाज है हमारा वो उगाया जाता है, ठीक है ना। मोटा अनाज में कौन कौन से, आपका जौ हो गया, मंडुआ हो गया, झंगोरा हो गया, मक्का हो गया, इन सब की जो खेती है यहाँ पर की जाती है। साथ ही साथ गेहूं तथा घाटी क्षेत्रों में जो घाटी वाले क्षेत्र हैं जैसे देहरादून हो गया, इसमें चाल चावल हो गया, आलू हो गया, इन फसलों का भी उत्पादन किया जाता है। उसके अतिरिक्त जो है वो अगर मध्य हिमालयी क्षेत्रों के शीतोष्ण कटिबंधीय जो क्षेत्र हैं वहाँ पर कुछ फल जैसे सेब हो गया, अखरोट हो गया, नाशपाती हो गया, माल्टा, नींबू, पुलम, खुमानी, आड़ू, चुल्लू आदि का भारी मात्रा में उत्पादन होता है। तो ये सब चीज़ें आपने, अगर आप पहाड़ी हैं तो आपने ये सब चीज़ें खाई होंगी, ठीक है ना। चलते आगे चलते हैं, फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इसमें एक नोट भी लिखा हुआ है कि भूकंप की दृष्टि से लघु हिमालय सबसे ज़्यादा क्या है, संवेदनशील है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा भूकंप आते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे घाटी क्षेत्र। अब इसके बाद लघु हिमालय के बाद फिर से घाटी क्षेत्र शुरू होता है लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच, जिनमें दो चीज़ें हैं, दून और द्वार। मध्य और मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच विस्तृत जो घाटी क्षेत्र है स्थित है, जिसका विस्तार देहरादून जिले के डाक पत्थर से लेकर पौड़ी पौड़ी के कोटद्वार तक है, ठीक है ना, और पटेर पानी तक इसका विस्तार है। इस घाटी को पश्चिम में हम क्या कहते हैं, दून। दून कौन कौन से हमारे, जैसे देहरादून हो गया, पछुआ दून हो गया, और पूर्व में इनको हम क्या कहते हैं, द्वार, जैसे हरिद्वार, कोटद्वार। तो इस प्रकार की चीज़ें इसमें डिवाइडेशन है। फिर उत्तराखंड में सबसे अधिक जनसंख्या जो घनत्व है वो इसी घाटी क्षेत्र में है, क्योंकि यहाँ पर रहने लायक कंडीशन सबसे अच्छी है, क्योंकि मैदानी क्षेत्र है, तो इसीलिए सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन भी हरिद्वार देहरादून वाला जो एरिया इसी में है, कोटद्वार वाला, क्योंकि कृषि के दृष्टिकोण से भी यहाँ पर बड़ी जोतें भी संभव हैं। इसके अतिरिक्त विकास के दृष्टिकोण से भी ये क्षेत्र महत्वपूर्ण है, ठीक है। कृषि के दृष्टिकोण से यहाँ की प्रमुख फसलें हैं आपका चावल, गेहूँ, अमरूद, लीची, आम आदि। तो आपने देखा होगा कि देहरादून के अंदर पहले जो है बासमती राइस कितना फेमस हुआ करता था, अब तो यहाँ पर खैर नहीं है, वो चीज़ ख़त्म होती जा रही है, लेकिन पहले ये चीज़ फेमस थी। फिर लीची के लिए फेमस था, तो ये चीज़ धीरे धीरे अब ख़त्म हो चुकी है। फिर आगे चलते हैं हम शिवालिक श्रेणी, सबसे जो निचली श्रेणी है हिमालय की, जो कि हम उत्तराखंड के अंदर वैसे भी हम geography में पढ़ते ही हैं और उत्तराखंड में अंदर भी इसका विस्तार है। तो उत्तराखंड में हिमालय की इस सबसे सबसे दक्षिणी सीमा अगर हम बात करें तो शिवालिक हिमालय की, जिसकी कि 1200 से और 1800 जो है वो औसत जो है मीटर ऊंचाई है और 10 से 20 किलोमीटर की लगभग चौड़ाई। तो सबसे नवीन श्रेणी अगर हिमालय की है तो वो यही है। और यहाँ की जो चट्टानें हैं वो अवसादी प्रकार की हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है कि इसकी जो चट्टानें हैं वो अवसादी हैं, अवसादी यानी सेडिमेंट्री रॉक्स, जो कि एक के ऊपर एक जो है वो जब परतें जमती जाती हैं तो वहाँ पर क्या होता है, इस प्रकार की जो चट्टानें और सेडिमेंट्री रॉक्स हैं वो बन जाती हैं। आप सब जानते हैं ये चीज़। और उसमें जो है आपके मेनली क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं, फिर चूना पत्थर हो गया, जिप्सम हो गया, बालू हो गया, ये इन चीज़ों से चट्टानें निर्मित होती हैं। लेकिन चूँकि ये सेडिमेंट्री रॉक्स हैं तो इस कारण से इन इन चट्टानों में हमारे क्या पाए जाते हैं, जीवाश्म पाए जाते हैं या फॉसिल्स पाए जाते हैं। तो फॉसिल्स पाए जाने का कारण क्या होता है कि भाई जब जो जीव जंतु होते हैं, पेड़ पौधे हैं, वो जब दबते हैं तो धीरे धीरे उन वो एक के ऊपर एक परत जमती जाती है और कालांतर में ये जो दबी हुई चीज़ें हैं ये जीवाश्म में चेंज हो जाती हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको पता होगी। फिर हिमालय की जो तीनों श्रेणियाँ हैं, तीनों हमारी सब श्रृंखला हमने पढ़ी, उसमें सबसे ज़्यादा जो वर्षा है वो शिवालिक श्रेणी में ही होती है, क्योंकि हमारी सबसे निचली श्रेणी है, जिस कारण से अवसादी चट्टानें अब लगातार टूटती रहती हैं, फलस्वरूप शिवालिक श्रेणी भूस्खलन की दृष्टि से सबसे अधिक सिंपल। तो जो ये हमारी शिवालिक श्रेणी है, इसके जो चट्टान है या इसके जो पहाड़ हैं वो बहुत ही कच्चे हैं। जैसे बरसात होती है तो उसमें तुरंत जो है इसमें भूस्खलन होता है और ये नीचे गिरने लग जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर भूकंप और भूस्खलन जैसी जो चीज़ें हैं उसका भी खतरा होता है। फिर कृषि कृषि के दृष्टि से शिवालिक श्रेणी सबसे अधिक उपयुक्त नहीं है, इस कारण से यहाँ पर बसावट कम है, ठीक है। तथा मुख्य रूप से बोक्सा जनजाति के लोग शिवालिक श्रेणी में निवास करते हैं, ठीक है। उसके अलावा शिवालिक श्रेणी में मानसूनी वन जो है वो पाए जाते हैं, जिसमें वृक्षों में जामुन, हल्दू, शीशम आदि, सीसल, सेमल इनके वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, आगे बात कर रहे हैं कि नोट में एक चीज़ लिखी हुई है, हिमालय की केवल शिवालिक श्रेणी में ही जीवाश्म प्राप्त होते हैं, क्योंकि यहाँ पर चट्टानें रूपांतरित अवस्था में, रूपांतरित यानी कि अवसादी चट्टानें रूपांतरित अवस्था में नहीं पहुँच पाई है, क्योंकि रूपांतरित अवस्था में पहुँच जाने के बाद तो है उसमें जो है वो हार्ड चट्टानें जो है रूपांतरित अवस्था में होती हैं, जिस कारण से उसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट उसके नीचे वाला एरिया में आते हैं, तो वो है हमारा भाबर वाला एरिया, ठीक है। तो भाबर वाला एरिया कौन सा है? हिमालय के उत्तर के उत्तर हिमालय तथा उत्तर के मैदान के बीच भाबर तथा तराई नाम का एक संक्रमण क्षेत्र पाया जाता है, यानी ट्रांजिशन क्षेत्र। जो हिमालय से बहने वाली नदियां हैं वो तेज गति से नदियां अपने साथ बड़े-बड़े पत्थर लेकर बहती हैं तथा हिमालय की तलहटी में इन पत्थरों का जमाव हो जाता है, जिस जिसे भाबर क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है ना। भाई जब नीचे आएगी नदियां तो जाहिर सी बात है मैदानों में उनका फ्लो कम हो जाएगा और वो अपने साथ जितने भी कंकड़ पत्थर ऊपर से भाग कर लेके आई होगी वो सब क्या करेगी, धीरे धीरे मैदानों में छोड़ती जाएगी, जिस कारण से जो है ये इलाके जो निचले इलाके हैं ये भाबर वाले, ये पथरीले इलाके कहलाते हैं, ठीक है। और इन इन क्षेत्रों में क्या होगा, हिमालय की जो नदियाँ होती हैं जो नीचे आ रही हैं वो इन क्षेत्रों में अदृश्य हो जाती हैं या गायब हो जाती हैं, क्योंकि वह इन पत्थरों के नीचे होकर बहती हैं। क्योंकि यहाँ पर बड़े-बड़े पत्थर इन भाबर एरिया में पाए जाते हैं, तो नदियाँ इनसे नीचे होकर बहती हैं। इसके अंदर कृषि के दृष्टिकोण से ये क्षेत्र उपयुक्त नहीं है। तो जाहिर सी बात है कि कृषि, कृषि के लिए उतना उपयुक्त एरिया नहीं होगा, क्योंकि पथरीला एरिया है, पत्थर होंगे। लेकिन सबसे खास बात है कि नदियाँ इसके नीचे से बहकर जाती हैं। फिर जरा हम इससे नीचे वाले क्षेत्र में आते हैं तो वो होता है तराई वाला क्षेत्र, जो लगभग तराई भाबर के बाद आता है और 20 से 30 किलोमीटर की चौड़ी एक पट्टी के रूप में हमारे ये निचले जो जिले हैं नैनीताल, उधम सिंह नगर, हरिद्वार, इन क्षेत्रों में स्थित है, जिसका सबसे अधिक विस्तार जो है वो उधम सिंह नगर में है, तराई वाला क्षेत्र। तो इस तराई क्षेत्र में वापस से क्या होता है, भाबर क्षेत्र की जो विलुप्त नदियां हैं वो इस तराई क्षेत्र में प्रकट हो जाती हैं, ठीक है ना। और इनका जो वेग है वो भी यहाँ पर बहुत स्लो हो जाता है। इस कारण से तराई का जो अधिकांश भाग है वो क्या होता है, दलदली होता है और इन्हें सुखाकर कृषि योग्य भूमि तैयार की जाती है। कृषि योग्य भूमि तैयार की जाती है, अर्थात कृषि के लिए यह क्षेत्र उपयुक्त माना जाता है, क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पर जो है वो प्लेन्स एरिया है, तो जो है मिट्टी भले ही वो दलदली है लेकिन जब सूखती है तो उसके बाद वो कृषि योग्य हो जाती है, तो गन्ना वगैरह की खेती के लिए ठीक ठाक रहती है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर खेती भी की जाती है उधम सिंह नगर वाले एरिया में या नैनीताल के निचले क्षेत्रों में। उसके बाद उत्तराखंड के सबसे अधिक आर्द्रता जो है वो आपका, अगर हम आर्द्र आर्द्रता की बात करें, सबसे अधिक आर्द्र जो क्षेत्र है वो यही वाला क्षेत्र है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा आर्द्रता पाई जाती है, ठीक है। तराई क्षेत्र में पाताल में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं, तो ये भी इसकी एक खास बात है कि यहाँ पर कौन से पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है कि पाताल तोड़ कुएं यहाँ पर पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से ये हिमालय हिमालयी क्षेत्र का विस्तार हो गया। और फाइनली हम पहुँचते हैं अपने सबसे निचले क्षेत्र में, जो कि है आपका उत्तर का मैदान। कौन सा? उत्तर का मैदान। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, उत्तर का मैदान। उत्तर के उत्तराखंड में केवल हरिद्वार जिले में ही उत्तर के मैदान का विस्तार है। तो अगर हम विस्तार की बात करें तो कहने के लिए तो उधम सिंह नगर भी थोड़ा थोड़ा कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो विस्तार अगर हम कहेंगे तो वो किसमें है? हरिद्वार हमारा जिला है। उत्तर के मैदान के विस्तार है जिसके अंदर हमारे भगवानपुर, रुड़की, लक्सर ये वाले जो एरिया है ये आते हैं। इसको भी फर्दर जो है दो भागों में डिवाइड किया गया है, ठीक है ना। तो कौन कौन से दो भाग हैं वो हमारे, जो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, खादर और बांगर। तो खादर क्या होता है सबसे पहले देखते हैं। उत्तर के मैदान का अपेक्षाकृत जो निचला क्षेत्र है, जहाँ हर साल क्या होता है, बाढ़ का पानी पहुंच जाता है, हाँ बेटा मैं थोड़ा क्लास पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। जहाँ हर साल बाढ़ का पानी पहुँचता है उसे हम क्या कहते हैं, और जब बाढ़ का पानी यहाँ पर पहुँचता है तो उससे यहाँ पर नई जो जलोढ़ मिट्टी है वो यहाँ पर बिछ जाएगी, क्योंकि जाहिर सी बात है भी हर साल जैसे बाढ़ का पानी आएगा तो वहाँ पर जब बाढ़ का पानी यहाँ पर पहुँचेगा तो वो अपने साथ जो है वो नई मिट्टी लेके आएगा, और नई मिट्टी जब वो लेके आएगा तो उससे क्या होगा, नए जो मिनरल्स हैं वो उन क्षेत्रों में आएंगे, जिससे उस क्षेत्र की जो प्रोडक्टिविटी उत्पादकता वो अधिक होगी, ठीक है ना। तो ये एक ऑब्वियस बात है कि वो प्रोडक्टिविटी वहाँ की अधिक होगी। लेकिन बाढ़ के कारण फसलों के, फसलों का जो है नुकसान भी होता है, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है कि जो बाढ़ होती है उसके कारण फसलों का नुकसान भी होता है, क्योंकि भाई हर साल बाढ़ आएगी तो कुछ ना कुछ नुकसान तो करेगी ही करेगी। तो जो ये हरिद्वार के कुछ एरिया है, रुड़की, लक्सर, भगवानपुर, इन क्षेत्रों में ये चीज़ होती है। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे दूसरे जो क्षेत्र रहते हैं वो है बांगर। तो बांगर जो एरिया है यहाँ पर जो है वो जो है वो पुरानी जो जलोढ़ मिट्टी है वो पाई जाती है, क्योंकि बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता है, तो इसीलिए जो है वो जो मिट्टी है वो जो है पुरानी जो है वो जम, जो जमी हुई है वही रहती है, जिस कारण से ये अपेक्षाकृत कम उपजाऊ होते हैं। तो हरिद्वार का जो ऊपर का एरिया है, नारसन हो गया, मंगलौर हो गया, ये जो है इसके अंदर आता है जहाँ बाढ़ का पानी नहीं पहुँचता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, खादर और बांगर, इसमें कन्फ्यूजन हो जाता है। तो बांगर, बांगर बौ से, बांगर आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, बौ से, बौ से बूढ़ा, और बूढ़ा यानी कि जहाँ पर मिट्टी बूढ़ी है यानी पुरानी है, तो पुरानी मिट्टी वाला क्षेत्र बांगर हो गया, नई मिट्टी वाला खादर हो गया। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा हम इसका एक चीज़ और देख लेते हैं कि उत्तराखंड का जो हमारा अक्षांशीय और देशांतीय, देशांतरीय विस्तार है वो किस प्रकार से देखते हैं। तो हम अगर हम बात करें उत्तराखंड के मैप को देखते हुए तो जो ईस्ट से वेस्ट तक है पूरा जो है वो तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर का जो है वो पूरा आपका विस्तार है यहाँ से यहाँ तक। और अगर हम नॉर्थ से साउथ की तरफ जाएं तो तीन सौ बीस किलोमीटर का आपका पूरा विस्तार है। और अगर अगर हम अक्षांशों की बात करें तो सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से लेकर बयासी डिग्री दो मिनट तक यहाँ पर east to sorry west to east तक है। और फिर अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट से और इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट तक ये नॉर्थ से लेकर और सॉरी साउथ से लेकर नॉर्थ तक। तो इस प्रकार से उत्तराखंड का जो ये भौगोलिक विस्तार है, ठीक है ना। तो ये इसको हम क्या कहते हैं, अक्षांशीय। जो ये वाला विस्तार होता है आपका पूर्व से पश्चिम की तरफ, उसको हम कहते हैं अक्षांशीय विस्तार, और जो ऊपर से नीचे की तरफ होता है उसको क्या कहते हैं, देशांतरीय विस्तार। तो ये अक्षांश और देशांतर आपने पढ़ा भी होगा पहले, ठीक है ना।
तो आगे हम बात करते हैं अब इसमें कुछ और। उत्तराखंड की राजनीतिक सीमाएँ। राजनीतिक सीमाएँ यानी कि जहाँ तक हमारे नक्शे के अंदर कौन कौन सी चीज़ें जो राजनीति ने डिसाइड की हैं, जो एक देश की सीमाएँ होती हैं उसको राजनीतिक सीमा कहते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा के दृष्टिकोण से उत्तराखंड भारत के सीमांत राज्यों में से एक है, तो ये आप जानते हैं। दो देशों चीन और नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा हम साझा करते हैं, ठीक है ना। उत्तराखंड के लगभग जो जो हमारे जो तीन जिले हैं वो चीन को छूते हैं। तो उसमें कौन कौन से हैं? उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़, जिसमें चीन के साथ सबसे लंबी सीमा जो है वो पिथौरागढ़ जिले की है, ठीक है ना। तो ये भी आपको चीज़ याद रखनी है कि जो उत्तराखंड है उसमें सबसे लंबी सीमा जो है वो पिथौरागढ़ जिले की है, ठीक है बेटा। और फिर उसके बाद जो है सबसे जो लंबी सीमा है वो पिथौरागढ़ जिले की है, ठीक है। सबसे लंबी सीमा किसके साथ? उत्तराखंड के साथ। उसके बाद नेक्स्ट, उत्तराखंड के तीन जिले पिथौरागढ़, चंपावत तथा उधम सिंह नगर नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि हमारे जो तीन जिले हैं, अब मैप को याद कीजिए, सबसे ऊपर के, सबसे जो ईस्ट के ज़िले हैं वो कौन कौन से हैं हमारे? पिथौरागढ़ है, चंपावत है और उधम सिंह नगर। तो ये हमारे क्योंकि ईस्ट में नेपाल है तो उसके साथ ही सीमा बनाते हैं, और सबसे लंबी जो सीमा है वो पिथौरागढ़, जाहिर सी बात है, वो बनाता है, ठीक है। फिर पिथौरागढ़ एकमात्र जिला है जो चीन और नेपाल दोनों को छूता है, क्योंकि वो ऊपर की साइड से भी है और ईस्ट की साइड से भी है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। फिर उत्तराखंड जो है वो भारत के दो राज्यों हिमाचल प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश को छूता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि कितने दो कौन से कौन से राज्यों को छूता है। कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है कि कहीं हरियाणा को तो छूता नहीं है या कुछ इस तरीके से। तो दो राज्यों को छूता है, ये याद रखना है आपको, हिमाचल और उत्तर प्रदेश, ठीक है ना। और हिम उत्तराखंड के दो जिले जो हमारे उत्तरकाशी हो गया और देहरादून हो गया, ये हिमाचल के साथ सीमा बनाते हैं। और पांच जिले जो है देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी, नैनीताल, उधम सिंह नगर, ये उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाते हैं। तो ये जानते हैं हम कि सबसे जो निचले जो जिले होंगे हमारे हमारे बिल्कुल जो साउथ में है वो कौन है? उत्तर प्रदेश है, उसके साथ सीमा बनाने वाले। आप मैप को याद कीजिए, मैप के अंदर ये सारी चीज़ें आप क्लियर हो जाएंगी, ठीक है ना। अब अगर हम प्राकृतिक सीमाओं की बात करें, यानी नेचुरल जो जो प्रकृति ने डिसाइड की है, तो उसके अंतर्गत हम बात करते हैं कि उत्तराखंड में उत्तर में जो है बृहत हिमालय से लेकर दक्षिण में उत्तर के मैदान तक, और पूर्व में हमारी जो काली नदी बहती है उससे लेकर और पश्चिम में टोंस नदी तक विस्तृत है। तो हमारी जो पूर्वी सीमा है वो कौन सी है? काली नदी है, क्योंकि उससे आगे तो नेपाल है, और पश्चिम में जो है सीमा वो टोंस है, ठीक ठीक है, और उसके बाद से जो है हिमाचल है, ठीक है। बाकी ऊपर सबसे ऊपर बृहत हिमालय है, ठीक है, और दक्षिण में हमारा जो उत्तर का मैदान है, उसके बाद उत्तर प्रदेश शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये है हमारा तो इस प्रकार से इस वीडियो में हम इतना ही अभी पढ़ते हैं, तो बाकी की जो चीज़ें हैं वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप लोग, मुझे पूरी उम्मीद है कि जो चीज़ें मैंने आपको समझाई तो आपको समझ में ज़रूर आए होंगे वो, ठीक है। तो ठीक है, आप लोग इसी तरीके से मेरे साथ बने रहिए। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। Thank you, thank you so much दोस्तों।